Hello everyone, welcome to my channel. I hope you all are doing well. So आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NSUT that is Netaji Subhash University of Technology की। सो, ये दिल्ली में है, स्टेट यूनिवर्सिटी है एंड इनकी तरफ से इनवाइट किए गए हैं एप्लीकेशंस फॉर PhD. उसी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है जो कि है N S I T dot A C dot in. इस पे विजिट करने के बाद आप यहाँ पे देखिए एडमिशन्स का सेक्शन है, इस पे क्लिक करेंगे तो इसमें PhD का ऑप्शन है, तो PhD और एडमिशन्स पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पोर्टल ओपन होगा, इस पर्टिकुलर पोर्टल का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, इसी पे आपको बाकी इन्फॉर्मेशंस मिलेंगी। सबसे पहले तो आप लिंक देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन का। रजिस्ट्रेशन के बाद फिर से लॉगिन करना हो तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे कुछ सेक्शंस दिख रहे हैं आपको, dates, brochure, advertisement, NOC format. तो एक बार डेट्स देख लेते हैं, फिर एडवर्टीजमेंट एंड हम उसके बाद ब्रोशर को देखेंगे। ये इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। तो देखिए twelfth of November last date है एंड एप्लीकेशंस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। एनओसी सबमिट करनी है उन कैंडिडेट्स को जो कि एग्जेम्पशन क्लेम कर रहे हैं रिटन टेस्ट से। उसका फॉर्मेट अभी मैंने आपको सेक्शन दिखाया ना, उससे आप कर सकते हैं। वो फोर्टीन नवंबर तक सबमिट हो जानी चाहिए। ये रहा email ID and academic section में आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड आई थिंक इसी में सबमिट करना होगा, तो वो इन्फॉर्मेशन हमें अभी मिल जाएगी होपफुली ब्रोशर से। देन यहाँ पे एडमिट कार्ड एंड उससे रिलेटेड किन्हें कॉन्टैक्ट करना होगा। फिर रिटन टेस्ट, तो देखिए written test pen paper mode से होगा, क्लियरली बताया गया है। NSUT main campus में होगा सभी कैंडिडेट्स के लिए, एंड अगर आप एग्जेम्प्टेड हैं तो नहीं होगा। कब होना है तो ट्वेंटी नवंबर, ओके ये डेट है, बीस नवंबर को आपका एग्ज़ाम होगा, टू आवर्स का होगा एंड उसमें रिसर्च एप्टीट्यूड मैथडोलॉजी के fifty question, fifty percent question होंगे एंड साथ में आपके सब्जेक्ट के टोटल हंड्रेड एम सी क्यूज़ होंगे, fifty fifty each, right. Then यहाँ पे है टेंटेटिव, देखिए लिखा हुआ है टाइमिंग, तो ई सी ई, आई सी और ई के अलावा सभी डिपार्टमेंट्स का nine to eleven A M है। ई सी ई और आई सी ई का होगा twelve thirty to two thirty P M and electrical E का होगा four to six P M, right. And बाकी आपको डिटेल्स एडमिट कार्ड पे मिलेंगी। कोई इशू होगा तो एग्जामिनेशन सेक्शन में आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे लिस्ट आने के लिए डेट भी लिखी हुई है। फिर इंटरव्यू के लिए लिखा हुआ है कि वेरिफिकेशन होगा, जिस दिन इंटरव्यू होना है उसी दिन आपका जो वेरिफिकेशन है वो होगा एंड सभी चीज़ें ऑफलाइन होंगी। देन इंटरव्यूज़ की बात करें तो एक से आठ दिसंबर के बीच में होना है। अभी कब होगा वो सारी चीज़ें बाद में आपको पता चलेंगी। बाकी सब सभी जो डेट्स हैं वो दी हुई हैं, चेक कर लीजिएगा आप इन्हें। नाउ ये है एडवर्टीजमेंट या नोटिस। देखिए सबसे पहले ओवरव्यू है, इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर डिसिप्लिन वगैरह दिया है। तो अभी भी शॉर्ट फॉर्म से A C, I C, then electrical, mechanical, civil, IT है, सी एस ई है, then design, physics, maths, chemistry, management etcetera. तो हमें ब्रोशर में इंफॉर्मेशन मिलेगी। कैटेगरीज में यू आर एफ है जिसमें आपको यूनिवर्सिटी की तरफ से fellowship मिलेगी, फिर बाकी आपको कहीं और से fellowship मिल रही है तो सेकंड कैटेगरी आपके लिए है। थर्ड है सेल्फ फाइनेंस, आपको किसी भी सोर्स से fellowship नहीं मिल रही है बट आप ph.D करना चाहते हैं यहाँ से तो you can also apply. Okay, so ये थर्ड कैटेगरी है। देन यहाँ पे इनटेक की बात है, सो देखिए टोटल 210 इनटेक है एंड इनमें से यू आर एफ के लिए 103 है एंड कितनी fellowship होगी, सो 32,500 होगी। ओके, यू आर एफ है पहले 2 इयर्स, उसके बाद 36,000 हो जाएगी। देन यहाँ पे है प्रोसेसिंग फ़ीस, सो 1,000 है एप्लीकेशन फ़ी एंड सबके लिए सेम है। Last date is twelfth of November 2022। अब हम ओपन करते हैं इंफॉर्मेशन ब्रोशर। सो येस, नाउ ये है इंफॉर्मेशन ब्रोशर। सो इसमें देखिए ये टोटल आई थिंक 400 प्लस पेजेस का है, तो पूरा मैं डिस्कस नहीं करूँगी। आपको जो भी स्पेसिफिक क्वेरी होगी तो आप प्लीज़ ट्राई कीजिएगा कि आप ईमेल कर सकें, मुझे नहीं, जो इनके ऑफिशियल हेल्प डेस्क वगैरह हैं उन्हें, बिकॉज मैं रिप्लाई अभी नहीं कर पा रही हूँ, तो प्लीज़ एक बार चेक कर लीजिएगा। बट हाँ, ऑफकोर्स आप कमेंट ड्रॉप कर दीजिएगा सो दैट कोई भी और कैंडिडेट या अगर मैं भी देख पाती हूँ, रिप्लाई कर पाती हूँ तो कर सकूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम रिसर्च वैकेंसीज़ की बात करेंगे। ये टेबल ऑफ कंटेंट्स है तो आप इन्हें देख लीजिएगा। ओवरव्यू वगैरह है, उसके बाद डेट्स थी हमने देखा एंड यहाँ पे है सीट अपटेक, तो sorry seats intake, okay I am really sorry. So देखिए वैकेंसीज़ की बात करें तो सबसे पहले 210, okay overall, then department wise कितना है एंड ये टोटल लिखा हुआ है, राइट। तो इसमें देखिए जैसे यहाँ पे यू आर एफ, सेल्फ स्पॉन्सर्ड और एजेंसी सबका मिला करके, तो मेन कैंपस में ई सी के लिए 33 है, ईस्ट कैंपस में 15 है। देन सी एस सी की बात करें तो मेन कैंपस 15, ईस्ट कैंपस 13। उसके बाद आई टी है जो कि मेन कैंपस में है 12 सीट्स, एम ई मैकेनिकल में मेन कैंपस में 10 है, वेस्ट कैंपस में 2 सीट्स है, आई सी में 49 सीट्स हैं, इलेक्ट्रिकल में 7 है, देन बी एस सी है जिसमें 7 सीट्स हैं। सिविल की बात करें जो कि वेस्ट कैंपस में अवेलेबल है उसमें 24 सीट्स हैं। Design main campus 4, maths main and east campus दोनों में है, तो ओवरऑल एक ही सीट है I guess. Next is physics, same main and east campus total 6 seats है। देन केमिस्ट्री में मेन कैंपस में 10 सीट्स हैं। ह्यूमैनिटीज़ एंड एस एस की बात करें, एच एस एस की बात करें तो मेन कैंपस में है बट सीट्स एक भी नहीं है इसमें। नेक्स्ट मैनेजमेंट जिसमें कि 2 सीट्स अवेलेबल हैं। तो बस यही सीट्स एंड यही डिसिप्लिन्स हैं एंड एच एस एस नहीं अवेलेबल है, मैनेजमेंट में 2 सीट्स हैं, बाकी सभी इंजीनियरिंग एंड साइंसेस के सीट्स हैं। रेगुलेशन पढ़ लीजिएगा एक बार NSUT का। एंड इसके अलावा यहाँ पे अवार्ड कैटेगरी, सिलेक्शन क्राइटेरिया वगैरह है। तो देखिए रिसर्च अवार्ड्स मिलते हैं कई सारे, जैसे पेपर के लिए मिलता है आउटस्टैंडिंग रिसर्च अवार्ड जो कि फाइव लाख का होता है। ओके, देन सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या होता है वो सारी इन्फॉर्मेशन है। तो ये पाने के लिए आपको पहले सिलेक्शन लेना होगा, ठीक है। तो उसके लिए क्राइटेरिया जानना ज़रूरी है। तो यहाँ पे एक परसेंटेज की बात करें तो सिक्सटी परसेंट का क्राइटेरिया है। आपने बैचलर्स और मास्टर्स किया तो देखिए इंजीनियरिंग टेक या मैनेजमेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने बैचलर्स एंड मास्टर्स किया हो सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ किसी भी एक डिसिप्लिन में, तो आप एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। साइंसेस की बात करें, यहाँ पे फिफ्टी फाइव परसेंट का क्राइटेरिया है, तो मास्टर्स डिग्री है फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ तो आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। इसके बाद इसी तरह से एज लिमिट कोई भी नहीं है, तो कई बार आप एज लिमिट पूछते हैं बट एज लिमिट नहीं है यहाँ पे। कैटेगरीज बता दिया है। Then reservation, next reservation relaxation के रूल्स हैं, फिर प्रोसीजर है। सो दो स्टेज का प्रोसेस है, पहले रिटन होगा फिर इंटरव्यू होगा एंड फिफ्टी परसेंट मार्क्स रिटर्न में होंगे तब आप क्वालिफाई करेंगे फॉर इंटरव्यू। वेटेज सेवेंटी थर्टी का होगा। सिलेबस क्या होगा तो लिखा हुआ है जो सिलेबस होगा, पेपर वन की बात की गई है, वेट सिलेबस जो होगा एंट्रेंस टेस्ट का, उसमें क्वेश्चंस होंगे, वेटेज रहेगा, research, analytical comprehension, comprehension and quant, इन सभी का होगा एंड आपका बाकी सब्जेक्ट का होगा एंड एक ही क्वेश्चन पेपर होगा एंट्रेंस का सब डिपार्टमेंट के लिए। ओके, फिर यहाँ पे है जिनके पास fellowship है किसी और सोर्स से identified by board research studies, तो आप एग्जेम्प्टेड है। तो अगर fellowship है तभी आप एग्जेम्प्टेड होंगे एंड आपको इंटरव्यू में अपीयर होना होगा। गेट क्वालिफाइड कैंडिडेट जिन्होंने एम टेक किया हुआ है तो उनके लिए है I guess, wait, so basically ना यहाँ पे लिखा हुआ है कि जिन्होंने एम टेक में एनरोलमेंट लिया हुआ है अभी गेट क्वालिफाइड है, आप चाहें तो ड्यूअल डिग्री में एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है, तो उसके लिए है। एंड नेक्स्ट इसी तरह से और पॉइंट्स हैं, जैसे एम टेक fellowship अगर आपको मिल रही है आई सी टी के टू इयर्स के लिए तो थर्ड ईयर से आप यू आर एफ के लिए वो हो सकते हैं, क्वालिफाई हो सकते हैं, आपको यू आर एफ मिल जाएगा। तो please again I am requesting कि सभी पॉइंट्स को एक बार देख लीजिएगा। आई मीन जो भी आपको लगे तो पहले आप क्या कीजिएगा, टेबल ऑफ कंटेंट्स ओपन कर लीजिएगा, आपको अगर लगता है उनमें से कुछ इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप उसे देख लीजिएगा। कन्फ्यूजन कोई भी है तो आप बता सकते हैं। एंड इंस्ट्रक्शंस के मीडियम कैसे होंगे तो ये वैसे तो सबके लिए ही इंग्लिश में होगा, not only for the foreign nationals. Now financial assistance, so U R F की बात करें, बता दिया थर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, थर्ड ईयर से थर्टी सिक्स थाउजेंड हो जानी है। एंड इसके अलावा थ्री टू सिक्स ईयर्स का होता है, एक्सटेंशन मिलता है। बट यहाँ पे क्या लिखा है कि थ्री कैलेंडर ईयर या फिर जब तक आप सबमिट करेंगे थीसिस, तो दोनों में से जो अर्लियर होगा तब तक आपको fellowship मिलेगी। ओके, एंड, uh, यस, तो इसी तरह से और भी कुछ पॉइंट्स हैं, इनको देख लीजिए। एंड प्रोग्रेस भी सेटिस्फैक्ट्री होनी चाहिए तभी कंटिन्यू होती है fellowship. फ़ी स्ट्रक्चर क्या है, तो यहाँ पे fee structure grand total first year में है 28,800, बेसिकली 29,000, then second में है 25 एंड थर्ड ईयर एंड उसके बाद भी अगेन 25 25,000 है। प्रोसीजर क्या है ऑनलाइन एप्लीकेशन का, तो आप इसको यहाँ से देख सकते हैं, बट आपको लिंक दिखा दिया है। अगर अभी आप अपीयरिंग हैं तो आप भी एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। फ़ी जो होती है वो नॉन रिफंडेबल होती है। ये डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपको, आई मीन जब आप वहाँ पे जाएंगे तो डीवी के टाइम भी लगेंगे, शायद आपको कुछ अपलोड भी करना हो तो देख लीजिएगा। Then यहाँ पे क्या क्या अमेनिटीज़ हैं वो दी हुई हैं, तो आप इसे चेक कर सकते हैं। ये सारी फैसिलिटीज़ NSUT में अवेलेबल हैं। Then यहाँ डिग्रीज़ हैं और किस कैंपस में है वो लिखा हुआ है, जैसे आईसीटी है तो किस कैंपस में डिपार्टमेंट्स हैं वो सारी इन्फॉर्मेशंस है। यहाँ से आपको फुल फॉर्म्स भी देखने को मिल जाएंगे, अगर आपको कोई इशू है तो आप इसे देख लीजिएगा। फिर रिसर्च प्रोफाइल है प्रॉपर डिपार्टमेंट वाइज, यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन है। एंड यहाँ पे देखिए एरियाज़ भी दिए हुए हैं, देख सकते हैं आप, area of research and available seats. तो ये सारी इन्फॉर्मेशंस भी यहाँ पे हैं, डिपार्टमेंट वाइज आपको देखने को मिल जाएंगी। ऑफ कोर्स इंपॉर्टेंट भी है। इसमें क्लियरली बताया गया है कि कितनी विद fellowship है, कितनी विदाउट fellowship है। सो 16 है यहाँ पे अवेलेबल विद fellowship EC में सीट्स, ओके, विदाउट fellowship 17 है। Then yes, इसी तरह से बहुत अच्छे से चीज़ें एक्सप्लेन की गई हैं, प्रोफेसर के नाम, faculty profile and everything, okay. इसीलिए यहाँ पे जो ये ब्रोशर है वो 406 पेजेस का है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन है। बाकी एलिजिबिलिटी हमने देख ली है, fellowship की बात कर ली है, लास्ट डेट बता दिया, प्रोसेस पूरा ऑफलाइन है, ये चीज़ें हमने देख ली हैं। एग्जेम्पशन है सिर्फ उन्हीं को है जिनके पास fellowship एंड बाकी एनओसी आपको भेजनी होगी। तो हम एक बार एनओसी को देख लेते हैं। सो यस, बेसिकली ये जो एनओसी है ये लिखा है स्टार्टिंग में भी सबके लिए, बट ये सबके लिए नहीं है। सबसे पहले तो ये उनके लिए है जिन उन ऑर्गेनाइजेशन से जो भी सपोर्टेड कैंडिडेट्स हैं जिनका MOU NSUT के साथ है। अगर आप करना चाह रहे हैं तो ये आपके लिए, ठीक है। एंड नेक्स्ट एक और है जिसमें कि ये उन कैंडिडेट्स के लिए बेसिकली ये रेगुलर रेगुलर फैकल्टी मेंबर्स के लिए NSUT के, या फिर उन कैंडिडेट्स के लिए जो एम्प्लॉयज़ हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के जो NCT Delhi के अंडर है। ओके, सो बेसिकली अभी अगर आप एम्प्लॉयड हैं एंड आप PhD करना चाह रहे हैं, आपको एग्जेम्पशन क्लेम करना है, तो ये उसके लिए है। रेगुलर हैं आप, आप PhD करना चाह रहे हैं एंड आपके पास JRF है, तो आपको ऐसा कुछ एनओसी नहीं सेंड करना है, सबमिट करना है। बट एक बार आप कंफर्म कर लीजिएगा अपने एंड से, just to be sure. Okay, and I think yes that is it for today. ये था आज का video. Do subscribe the channel. Thank you so much for watching.